जिनको सारी उम्र सहारा दिया उनी अपनों द्वारा ठुकराए गई विद्वा महिलाएं जो खुद के जिल्दगी को भगवान की शरन में आकर गुजारने के लिए व्रिंदावन में रहती हैं महिलाओं द्वारा जलाए गए दिपोत्सव की आभा से ठाकुर बांकी विहारी की नगरी व्रिंदावन दमक रही है शाम होते ही रंग बिरंगी रोशनी से नगर जगमग होने लगता है जिहां इस रोशनी के बीच शुकरवार शाम को जब यमुना महिया के तट पर सैकडो दिये जलाए तो विद्वा महिलाओं के सूने जीवन में खुशियों के दीप जगमगा उठे विद्वा और निराशित महिलाओं ने यमुना के केशी घाट पर दीपदान किया ताकि उनके जीवन में छाय अंदेरे कांथ किया जा सकी जिहां यह सात्वा मोका था जब इन महिलाओं नी रोशनी के उच्सम में भाग लिया सुलब इंटरनेशनल के डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक की और से इन विद्वा महिलाओं के लिए रोशनी के त्योहार का आयोजन किया गया इसमें काफी संख्या में निराशित महिलाओं ने हिस्सा लेकर दीबदान किया इन महिलाओं ने पहले यमुना महरानी की आरती की इसके बाद पुलों से बनी रंगोली पर दीबदान किया सैंकडो दियों की रोशनी से यमुना तट रोशनी से नहा उठा तो निराशित माताओं की जीवन में खुश्यों के दीब जगमगाने लगे यमना मैयों के चर्णों में दीबदान इन माताओं ने सब के लिए मंगल काम ना की मिट्टी के दिये जलाने के अलावा विद्वा माताओं ने इन वहां भजन भी गाए आज ये सबी विद्वाएं दिवाली की धूम में मस होकर अपनी जिन्दगी को भरपूर जीने की कोशिश करने में पीछे नहीं रही क्योंकि आज इनके सामने ऐसा ही मोका था जब दिवाली के संस्ता सुलब इंटरनेशनल एवरिंदावन में रहने वाली इन विद्वाओं के साथ दिवाली मनाई जिसमें इन महिलाओं ने अपने हातों से फूल जड़ी चलाई और पूलों से बनी ही खूपसूरती के साथ रंगोलियां भी बनाई और दिवाली के मोके पर एग हजार विद्वा महिलाई ने ग्यारा हजार दीपक जलाकर सब कुछ भूल कर दिवाली के दीपों के रोशनी के साथ अपने जीवन में चाय सभी अंदेरों को दूर कर लिया और हमेशा खूशियों के दीप जलाई रखने का सपना संजोती रही है इनकी खूशी जो है वो देखते ही बन रही है जिहां आपको बता दे कि श्रीधाम वरिंदावन के आश्रे सद्दों में सेंकडों विद्वा वर बे सहारा महिलाई निवास करती है इनमें से कई महिलाई परिवार से निस्क्रित होकर और गुमनामी की जिन्दगी बसर करने को मजबूर है इनने समाज के मुखेधारा से जोड़ने का बीडा सुलब इंटरनेशनल ने उठाया है राजहन्स राजिस्थानी भोजनाले शौप नमबर 6 टी माकेट पावर हाउस भिलाई चतिसगड की और से सभी परदेश वासियों और चिले वासियों को धन तेरस शुब दिपावले तदा भया दोज की हार्दिक हार्दिक शुब काम नाई राजहन्स राजिस्थानी भोजनाले पर शुच्षा का हारी भोजन की उत्तम व्यवस्था आपके लिए उपलब्ध है यहाँ पर पार्सन एवं जुमेटों से भी पार्सन सुविधा आपके लिए उपलब्ध है प्रोफेसर हरेश चोशी महालक्षमी से कामना करते हैं कि आपका परिवार सदेख खुशाल रहे और धन्धाने से भरपूर रहे सभी परदेश वासियों तथा जिले वासियों को एक बार फिर से राजहांस राजर सानी भोष नाले की और से आप सब को देपावले की धिरोश और कामना आप जे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज